Namaskar Doston, पांच महीने के बाद BRS नेता k kavita जेल से बाहर निकल आई हैं। सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिलते ही कुछ ही घंटे बाद वो बाहर आ गई और जब वो बाहर आई तो उनके तमाम समर्थक, उनका परिवार, उनका बेटा, पति, भाई, सभी लोग वहां पर खड़े होकर इनका इंतजार कर रहे थे। आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि अपने परिवार वालों से गले मिलकर k kavita किस तरीके से रोती हुई नजर आ रही हैं। वो भावुक हो गई थी, उनके आंसू थम ही नहीं रहे थे। हालांकि तिहाड़ से बाहर निकलते ही उन्होंने हाथ उठाकर सभी का अभिवादन किया। उनके जितने समर्थक वहां पर खड़े हुए थे सभी को k kavita ने हाथ उठाकर अभिवादन किया, सबसे बात करने की कोशिश भी की। जो उनके समर्थक थे वहां पर खड़े हुए उनका इंतजार कर रहे थे, k kavita उनके पास भी गई, उनसे भी मिली। साथ ही साथ ये भी कहा उन्होंने कि वो ये लड़ाई जरूर लड़ेंगी और खुद को निर्दोष भी साबित करेंगी। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने delhi के शराब घोटाले से जुड़े भ्रष्टाचार और मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में BRS की नेता k kavita को राहत देते हुए 27 अगस्त के दिन उनको जमानत दे दी। इसके बाद राउज एवेन्यू कोर्ट ने k kavita के लिए रिहाई वारंट भी जारी कर दिया, जिसके बाद BRS नेता k kavita को रिहा भी कर दिया गया। जेल से बाहर आने के बाद k kavita की आंखों में आंसू थे। इस पर उन्होंने खुद ये बात कही मीडिया से बात करते हुए कि मैं आज करीब पांच महीने बाद अपने बेटे, भाई और पति से मिलकर भावुक हो गई हूं। इस स्थिति के लिए केवल राजनीति जिम्मेदार है। देश जानता है कि मुझे केवल राजनीति के कारण जेल में डाला गया, मैंने कोई गलती नहीं की। मैं साढ़े पांच महीने बाद आप सभी से मिलकर खुश हूं। मैं 18 साल से राजनीति में हूं, मैंने कई उतार चढ़ाव देखे हैं, लेकिन एक मां के तौर पर अपने बच्चों को साढ़े पांच महीने के लिए खुद से दूर छोड़ना बहुत मुश्किल है। हमारे परिवार की ये हालत जिन लोगों ने की है, हम उन्हें ब्याज समेत वापस करेंगे। मैं उन सभी का दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ जो इस मुश्किल घड़ी में मेरे और मेरे परिवार के साथ खड़े थे। मैं आज करीब पांच महीने बाद अपने बेटे, भाई और पति से मिलकर भावुक हो गई। दोस्तों, सिर्फ यही नहीं, उन्होंने जेल के संघर्ष के बाद खुद को और अपनी पार्टी को और मजबूत करने की बात भी कही और इस गिरफ्तारी को पूरी तरीके से गैरकानूनी बताया। वो कहती हैं कि मैं तेलंगाना की बच्ची हूं, मैं केसीआर की बेटी हूं, कोई गलत काम करने का सवाल ही नहीं उठता। मुझे बेवजह जेल भेजा गया, मैं जिद्दी हूं, मैं प्रतिबद्धता के साथ लोगों के लिए मजबूती से काम करती रहूंगी। हम लड़ाकू हैं, हम कानूनी तरीके से लड़ेंगे, हम राजनीतिक तरीके से लड़ेंगे और खुद को निर्दोष साबित करेंगे। उन्होंने गैर कानूनी रूप से हमें जेल में भेजकर और केसीआर की टीम को मजबूत बना दिया है। आपको बता दें, कल जब k. कविता को सुप्रीम कोर्ट से जमानत दी गई थी तब ईडी और सीबीआई को आ, उनके मनमाने बर्ताव पर सुप्रीम कोर्ट ने जबरदस्त फटकार लगाई थी और ये भी कहा था कि क्या ईडी सीबीआई अपनी मर्जी से किसी को भी कभी भी उठा लेगी? क्या ईडी और सीबीआई पर जरा भी लगाम नहीं है? आखिर भारत सरकार कर क्या रही है? सुप्रीम कोर्ट ने ईडी को सख्त चेतावनी भी दी थी। दोस्तों, ये भी जान लीजिए कि delhi liquor case में मनीष सिसोदिया और संजय सिंह के बाद अब तीसरी बड़ी नेता k. कविता रिहा हो चुकी हैं, जिसे ईडी और सीबीआई को तगड़ा झटका जरूर लगा है। ऐसे में अब ये माना जा रहा है कि कहीं ना कहीं अब ईडी और सीबीआई के मनमाने रवैये पर लगाम जरूर लगने वाली है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। नमस्कार।